आज मैं बताऊंगी मार्च के महीने में लगाने वाली कुछ खास सब्जियां जिन्हें आप बड़े आसानी से अपने घर की छत पर लगा सकते हैं और बताऊंगी कि किस प्रकार आप उनकी केयर करेंगे जिससे कि उनसे सब्जी तोड़ने के लिए मिल सके। पौधे तो सभी लगा लेते हैं और पौधे ग्रो भी हो जाते हैं, लेकिन उनसे सब्जियां नहीं मिलती है। तो इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल बताऊंगी। तो मेरा नाम है उर्मिला, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel village terrace garden में। अगर आप पहली बार हमारे वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें और वीडियो को भी लाइक करें। तो मुझे लगता है कि सभी सब्जी को हम गर्मी में उगा सकते हैं, लेकिन उनकी कुछ खास केयर होती है। अगर हम वो केयर करेंगे तो उनसे हमें ज़रूर सब्जी तोड़ने के लिए मिलेगी। तो मार्च में जो सब्जी है जिसे हम घर की छत पर लगा सकते हैं, मार्च में हम बैंगन को बड़े आसानी से अपने घर की छत पर लगा सकते हैं। अगर एक बार हमने बैंगन का पौधा हमारी छत पर लगा लिया तो ये एक दो साल तक आराम से चल जाता है और बैंगन पर धूप का कोई ज़्यादा असर भी नहीं होता है। तो इसे लगाने के लिए पहले बीज से पौधे तैयार करने होंगे। इसके लिए आप इन्हें इनके बीज डिस्पोजल गिलास या किसी क्यारी में लगा सकते हैं। जब ये थोड़े बड़े हो जाएं तब इन्हें हमें 12 इंच के ग्रो बैग में लगाना है। फिर थोड़े दिन बाद हमें इन पौधों से इस तरीके से बैंगन तोड़ने के लिए मिल जाएंगे। दूसरी हमारी सब्जी है जिसे आप मार्च में लगा सकते हैं, वो है हमारे टमाटर। तो टमाटर ज़्यादा गर्मी में नहीं होंगे ग्रो, इसलिए आप अगर आपके एरिया में अभी ठंडा मौसम है तो आप टमाटर को लगा सकते हैं। और हो सके तो आप इसे किसी छाया वाली जगह पर रखें जहाँ पर कुछ देर की धूप आती हो, तो वहाँ पर टमाटर अच्छे से ग्रो हो जाएंगे। तो इन्हें लगाने के लिए भी पहले इनके बीज से पौधे बनाए जाते हैं, फिर बाद में इसे आप 12 इंच के ग्रो बैग में लगा सकते हैं। और छोटा पौधा रहे तभी आप इसे किसी लकड़ी से सहारा दें ताकि ये बड़ा हो, हो तब ये गिरे ना। अगर ये पौधा बड़ा होकर गिर जाता है तो फिर ये इसकी ब्रांच टूट जाती है, तो इसलिए आप शुरू से ही इसे सहारा। अगली हमारी सब्जी है जिसे भी आप गर्मी में लगा सकते हैं, वो है लौकी। तो लौकी के बीज आपको बड़े साइज के ग्रो बैग में लगाना है, तो इसे आप इनके बीज डायरेक्ट उगा सकते हैं। तो मैंने इस ग्रो बैग में लौकी को लगाया है, तो ये बड़े साइज का ग्रो बैग है। तो आप 24 इंच के ग्रो बैग में दो या एक लौकी का पौधा लगा सकते हैं और इसे फैलाने के लिए आप इस तरीके से रस्सी का जाल बना सकते हैं। अगली हमारी सब्जी है जिसे भी आप गर्मी में लगा सकते हैं, वो है गिलकी। तो गिलकी के बीज आपको जो गर्मी में लगाई जाती है उसे लेना है और उसे भी आप बड़े ग्रो बैग में लगा सकते हैं। तो दो पौधे आप एक ग्रो बैग में लगा सकते हैं। तो इसे भी आप फैलाने के लिए इस तरीके से जाल पर फैला सकते हैं। मिर्च को भी आप आसानी से अपने घर की छत पर लगा सकते हैं, लेकिन पहले आपको इसके पौधे तैयार करने होंगे और बाद में आप इसे बड़े पॉट में 12 इंच के ग्रो बैग में लगा सकते हैं। लेकिन मिर्च में बहुत सारी बीमारी आती है, जैसे कि इसके पत्तियाँ मुड़ जाती है और इसकी मिर्च भी अच्छे से नहीं ग्रो होती है। तो इसके लिए आप इसमें पानी ज़्यादा ना दें। तो इसके लिए इसकी कुछ खास केयर करना होती है, जैसे कि इसमें ना ज़्यादा पानी देना होता है, ना ही इसमें कम पानी देना होता है। और धनिया को भी आप मार्च में लगा सकते हैं। वैसे तो मैं धनिया बारह महीने अपने घर की छत पर उगाती हूँ। धनिया उगाने के लिए आपको चाहिए कम गहराई वाला और चौड़ाई इसकी ज़्यादा होनी चाहिए। तो ज़्यादा चौड़ाई वाले ग्रो बैग में हम ज़्यादा धनिया के बीज लगा सकते हैं, जिससे हमें जितने पौधे होंगे उतनी ही ज़्यादा पत्तियाँ मिलेगी। इसके लिए आपको ज़्यादा चौड़ाई वाला ग्रो बैग लेना है। तो धनिया को आप ज़्यादा धूप में ना रखें, इसे थोड़ा छाँव में रखें गर्मी के मौसम में, तो ये अच्छे से ग्रो होगा। धनिया की तरह ही आप पालक को भी घर की छत पर ग्रो कर सकते हैं। इसे भी कम गहराई वाला और ज़्यादा चौड़ाई वाला ग्रो बैग की ज़रूरत होगी, उसमें आप पालक को लगा सकते हैं। पालक अगर आपने एक बार अपने घर की छत पर लगा ली तो पालक आपके टेरेस गार्डन से कभी भी ख़त्म नहीं होगी। तो पालक को मैं लगाती नहीं हूँ, मेरे हर ग्रो बैग में ये पालक अपने आप ग्रो हो जाती है, जिसे कि मैं हटाती नहीं हूँ और उनसे ही पालक तोड़ती रहती हूँ। अगली हमारी सब्जी है जिसे आप अपने घर की छत पर लगा सकते हैं, वो है जुकनी। तो मैंने अभी गर्मी में जुकनी लगाई थी तो पौधे अच्छे से ग्रो हो रहे हैं। इसे मैंने बड़े साइज़ के ग्रो बैग में लगाई है और साथ में मैंने इसमें मूली भी लगाई है और मैंने तीन पौधे इतने बड़े ग्रो बैग में लगाए हैं। तो आप चाहें तो जुकनी को भी गर्मी में लगा सकते हैं। तो ये अभी अच्छे से ग्रो हो रही है। ध्यान रखना है इस पर ज़्यादा धूप ना आए, थोड़ा शेडी एरिया में ये अच्छे से ग्रो हो जाती है। और पुदीना को भी आप बड़े आसानी से अपने घर की छत पर लगा सकते हैं। इसे लगाने के लिए आपको पुदीना से ही आप इसे लगा सकते हैं।
अगर आप मार्केट से पुदीना लाते हैं, उनकी अच्छी ताज़ी हुई डंडी को आप एलोवेरा में डिप करके लगा सकते हैं और ऊपर से आप उसकी थोड़ी कुछ पत्तियाँ हटाकर लगा सकते हैं। तो इससे पुदीना ग्रो हो जाएगा और आपको वहाँ से पुदीना की पत्ती तोड़ने के लिए मिलेगी। और खीरा को भी आप मार्च के महीने में अपने घर की छत पर लगा सकते हैं। तो सबसे पहले आपको तो आपको बड़े साइज़ के ग्रो बैग में खीरा के दो पौधे आप लगा सकते हैं। तो ये सभी ग्रो बैग मैंने बोरी से बनाए हैं। अगर आप भी जानना चाहते हैं कि इन्हें किस प्रकार से मैंने बनाया है तो डिटेल वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो उस प्रकार आप अपने घर पर ही फ्री में ग्रो बैग भी बना सकते हैं। लौकी, गिलकी की तरह आप करेला को भी अपने टेरेस गार्डन में लगा सकते हैं। तो बीज आपको गर्मी में जो करेला लगाए जाते हैं उनके लेना है, या जो करेला मार्केट से आते हैं गर्मी के सीज़न में उनको भी आप लगा सकते हैं। उनके बीज निकाल कर अगर आप ग्रो बैग में लगा देंगे तो उनके पौधे भी अच्छी तरह से ग्रो हो जाएँगे। तो इस प्रकार आप इतनी सारी सब्जियाँ अपने घर की छत पर आसानी से उगा सकते हैं। तो इनके लिए आपको ख़ास केयर करनी होगी। आपको हर दिन इन्हें पानी देना होगा पौधों को। अगर आप हर दिन पौधों को पानी नहीं देंगे तो ये तेज़ धूप की वजह से ख़राब हो जाएँगे। तो इसलिए आप हर सुबह पानी दें पौधों को, और अगर ज़रूरत हो तो शाम के टाइम भी आप दे सकते हैं। और जब ज़्यादा गर्मी हो तब आप अपने टेरेस गार्डन में ग्रीन नेट भी लगा सकते हैं, जिससे कि पौधों पर डायरेक्ट सूरज की धूप नहीं होगी, जिससे आपके पौधे ख़राब होने के चांस कम होंगे। तो इस प्रकार मैंने ढेर सारे पौधे अभी लगा दिए हैं और मैं अभी भी ढेर सारे पौधे लगाने वाली हूँ। तो इस प्रकार आप भी अपने घर की छत पर ढेर सारी सब्जी फ्री में ग्रो कर सकते हैं। तो मैं अपने टेरेस गार्डन में फ्री में सब्जियाँ ग्रो करती हूँ। तो मैं फ्री में किस प्रकार सब्जियाँ ग्रो करती हूँ इसके डिटेल वीडियो आपको मिल जाएंगे चैनल पर। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी तरह की वीडियो आपको इसी तरह मिलती रहेगी। और कमेंट में बताएं कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार और वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।